Health and beauty tips और प्रोडक्ट रिव्यू के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को टच कीजिए नए वीडियो नोटिफिकेशन के लिए।
Hello friends, welcome back to be healthy channel. आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा घरेलू उपाय बताने जा रहा हूं जिसको करके आप अपने चेहरे पर के एक्ने पिंपल्स और उसके वजह से होने वाले दाग धब्बों को हटा पाएंगे। ये एक बहुत ही आसान उपाय है। वैसे तो मैंने बहुत सारे क्रीम्स और फेस वॉश के बारे में आपको बताया है और आपने यूज़ भी किया है, काफ़ी लोगों को उसका बेनिफिट्स भी मिला है, लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जिनका, जिनके चेहरे पे इन सब क्रीम्स और जो बेनिफिट्स है नहीं हो पाता है। बहुत सारे कमेंट्स मेरे पास आए हैं, बहुत सारे लोगों को मैंने इन उपायों को बताया है और उन्होंने किया तो उनको बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट्स मिला। तो मैंने सोचा कि चलो एक वीडियो बना देता हूँ। बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो कमेंट्स नहीं कर पाते हैं, मुझसे नहीं पूछ पाते हैं, तो उनको ये वीडियो देख करके बेनिफिट्स मिल जाएगा। तो दोस्तों ये बहुत ही आसान उपाय है जिसे आप अपने घर पे कर सकते हैं और इसका बेनिफिट्स ले सकते हैं। चलिए मैं आपको बता देता हूं कि इस उपाय को, इस नुस्खे को आप कैसे करेंगे, इसमें कौन-कौन सी चीज़ों की आवश्यकता है और किस प्रकार से उसका आपको यूज़ करना है। इसके लिए बहुत ही आपको आसानी से मिलने वाले चीज़ों का यूज़ करना है, जैसे कि हल्दी का यूज़ करना है जो आसानी से हर घर में उपलब्ध रहता है, नींबू भी आसानी से हर घर में उपलब्ध रहता है, एलोवेरा जेल लेना है, किसी भी कंपनी का एलोवेरा जेल ले सकते हैं, नहीं तो आपके पास नेचुरल पौधा है उससे भी आप एलोवेरा जेल ले सकते हैं। इसके साथ ही आपको यूज़ करना है बेकिंग सोडा, यानी कि सोडियम बाइकार्बोनेट का यूज़ करना है और इस तरीके से आप इसका एक पेस्ट बनाएंगे और अपने इसको चेहरे पे अप्लाई करना है। चलिए पेस्ट बनाने, बना करके आपको मैं दिखा देता हूँ। आपको आधा चम्मच के बराबर हल्दी का पाउडर लेना है, जैसा कि मैंने यहाँ पे लिया हुआ है, आधा चम्मच, छोटे आधा चम्मच के बराबर ही ये पाउडर मैंने लिया है आपको दिखाने के लिए। और इसमें आपको 10 से 15 बूंद आपको नींबू इसमें डालना है, नींबू का रस डालना है, जैसे कि मैं आपको डाल के दिखाता हूँ। लगभग आधे चम्मच के बराबर आपको इसमें नींबू का रस निचोड़ लेना है। और इसमें एक चम्मच या आ, अगर छोटा चम्मच है तो एक चम्मच, नहीं तो बड़ा चम्मच है तो आधा चम्मच आपको इसमें एलोवेरा जेल ऐड करना है। इसके बाद करीब एक चौथाई चम्मच इसमें बेकिंग सोडा, यानी कि आपको सोडियम बाइकार्बोनेट का इसमें यूज़ करना है। सोडियम बाइकार्बोनेट आपको आसानी से किसी भी दुकान में, जनरल स्टोर में आपको आसानी से मिल जाएगा। अब इसको आपको एक पेस्ट तैयार करना है। बहुत ही सिंपल है, आप आसानी से इसको कर सकते हैं। बहुत सारे लोगों को ये इसका बेनिफिट मिला है, बहुत सारे लोगों ने अपने एक्ने पिंपल से इससे राहत पा ली है। बहुत सकते हैं इसको आप नहाने से पहले जहाँ भी आपके एक्ने पिंपल्स हैं वहाँ पे इसको लगा लेना है अपने चेहरे पे और मैक्सिमम 20 मिनट तक अपने चेहरे पे इसको रखना है। उसके बाद सादे पानी से इसको साफ़ कर लेना है। ऐसा आप सुबह शाम कर सकते हैं और एक दिन गैप करके आपको इसको करना है। सप्ताह में तीन दिन इसको आपको करना है। इसके साथ आप जो भी क्रीम्स या फेस वॉश का यूज़ करना चाहते हैं तो आप उसको कर सकते हैं और बहुत ही आसान है। और इस नुस्खे को आप अप्लाई करके आप अपने जो प्रॉब्लम है आपके स्किन में, आपके चेहरे पे, उससे छुटकारा पा सकते हैं। तो दोस्तों, हो सकता है कि आप में से बहुत सारे लोगों ने इसको किया हो, इस नुस्खे को किया हो, आपको बेनिफिट मिला हो, तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और ऐसा कोई और भी उपाय आपके पास आप जानते हो जिससे आपको बेनिफिट्स, बेनिफिट्स मिला हो आपके स्किन प्रॉब्लम से, तो उसको भी मुझे शेयर करके कमेंट करके बता सकते हैं, जिससे मैं उस पर वीडियो बना कर काफ़ी लोगों तक उस, उस वीडियो को पहुँचा सकूँ। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ आज की जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। ऐसी और जानकारी के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो मिलते हैं नए वीडियो में नए जानकारियों के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।